दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया के पांच ऐसे DIRECTOR जो किसी भी मूवी को एक ग्रांड लेवल या बड़े विजन पर बना सकते हैं। दोस्तों, मेरा मतलब है जैसे कि रामायण, महाभारत या फिर आज से 600, 700, 800 साल पुरानी हिस्टोरिकल मूवी को एक बड़े पर्दे पर शानदार तरीके से पेश कर सकते हैं। दोस्तों, तो इसमें सबसे पहला नाम, जैसा आप सभी को पता है, इंडियन सिनेमा के सबसे बड़े DIRECTOR ss rajamouli का नाम सबसे ऊपर अपने आप आ ही जाता है। अगर इनकी मूवी की बात करें तो इसमें सबसे फेमस मूवी के बारे में होगा मगधीरा, जो कि 2009 में आई थी, बाहुबली 1, बाहुबली 2 और मक्खी, और अभी रिसेंट में आई थी आर आर आर। इनकी सबसे फेमस, सबसे बड़ी मूवी मानी जाती है दोस्तों। और अगर बात करें इनके ग्रांड विजन के बारे में तो आप सभी को पता है कि इनका सेट, मूवी का सेट और ग्रांड विजन, डायरेक्शन क्वालिटी तो भाई सभी को पता है इनके बारे में, एक नंबर का होता है। ये वर्ल्ड क्लास का सिनेमा बनाते हैं। अब बात करें पॉइंट नंबर 2 यानी कि दूसरे DIRECTOR के बारे में, तो वो उसमें नाम आता है संजय लीला भंसाली। दोस्तों, इनकी भी मूवी का जो सेट होता है और डायरेक्शन क्वालिटी बहुत ही बड़े लेवल पे होता है। अगर इनको किसी हिस्टोरिकल मूवी बनाने को दिया जाए भाई साहब, तो उसमें ये चार चांद लगा देंगे। अब अगर बात करें इनकी मूवी के बारे में तो आप सभी ने दो चार मूवी इनके बारे में तो सुना ही सुना होगा, जैसे कि देवदास हुआ, रामलीला, गोलियों की रासलीला रामलीला और पद्मावत जैसी बड़ी मूवी इनके लिस्ट में आती हैं। और 2022 में इनकी मूवी आई थी गंगूबाई काठीवाड़ा, जो कि बहुत ही शानदार मूवी थी। इसमें आलिया भट्ट बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया था। तो दोस्तों, यह मूवी था संजय लीला भंसाली जी का। अब बात करें अगर दूसरे DIRECTOR के बारे में, तो दोस्तों बात करें अगर दूसरे DIRECTOR के बारे में, तो वो जो DIRECTOR है वो इंडियन सिनेमा के सुपरस्टार हैं। अगर हम बात करें उस DIRECTOR के बारे में, उनका नाम है ajay devgn। दोस्तों, इनको आप सभी लोग ये सोच रहे होंगे कि मैंने आखिर इनको इस लिस्ट में क्यों रखा। दोस्तों, अगर आपने इनकी मूवी सिवाय भोला या फिर रनवे 34 देखा होगा तो आपको इस एक बात का एहसास जरूर हुआ होगा। दोस्तों, इनकी डायरेक्शन या फिर जो इनका कैमरा एंगल होता है बहुत ही ज़्यादा शानदार है। एक यूनिक सिनेमेटोग्राफी आपको देखने को मिल सकती है। और दोस्तों, अगर इनको किसी हिस्टोरिकल या बड़ा प्रोजेक्ट दिया जाए तो ये जाहिर सी बात है कि यह उस मूवी को बहुत ही ज़्यादा शानदार और बड़े स्तर पे बना सकते हैं। क्योंकि अगर आपने इनकी 3 मूवी देखी होगी भाई साहब, तो इनका डायरेक्शन क्वालिटी एक नंबर की है। और बात करें कोई एक, एक ऐसा एक्टर जो कि इंडियन सिनेमा में बड़े एक्टरों में से एक है और साथ ही साथ उसके डायरेक्शन की बात करें तो भाई साहब ajay devgn का नाम सबसे ऊपर आता है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अब बात करें दोस्तों तीसरे नंबर पर, तो तीसरे नंबर पर है हमारे mani ratanam सर के बारे में। इनकी पी एस वन और पी एस टू आप सभी लोगों ने नाम तो सुना ही होगा और बहुत से लोग ऐसे होंगे जो P S one P S two देखे भी होंगे। दोस्तों, इनका जो ग्रांड लेवल का विजन है, जो इनकी, अ, शूटिंग सेट होता है, जो इनका सिनेमेटोग्राफी होता है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे होता है। इनका ग्रांड विजन ही अपने आप में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इनकी कई सारी मूवी हैं जो कि पी एस वन और पी एस टू बहुत ज़्यादा खास है। अगर दोस्तों आपने इनका पी एस वन और पी एस टू जैसी मूवी को देखा होगा तो उसमें आपको रियलिस्टिक सिनेमा देखने को मिलेगा, जो कि कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अगर इनको किसी हिस्टोरिकल मूवी को दिया जाए बनाने के लिए तो जाहिर सी बात है ये इस मूवी को चार चांद लगा देंगे, जो कि बहुत ग्रैंड विजन है mani ratanam सर का। अब आइए दोस्तों बात करते हैं अगले मूवी के बारे में। ये एक ऐसे DIRECTOR हैं जिनको, जिनके बारे में आप लोगों ने कभी नहीं सुना होगा। जी हाँ दोस्तों, इन DIRECTOR का नाम है दोस्तों nag ashwin. जी हाँ दोस्तों, ये वही DIRECTOR हैं जो कि प्रभास की मच अवेटेड मूवी कल्कि आने वाली है। आपने इससे पहले इनका नाम नहीं सुना होगा, यहाँ तक कि हो सकता है आप सभी लोगों ने इनका फोटो भी नहीं देखा होगा। आप सभी को पता है कि प्रभास की आने वाली मूवी कल्कि, जो कि बहुत ही ज़्यादा मच अवेटेड मूवी है और ये एक साइंस फिक्शन मूवी है जो कहीं ना कहीं एक हॉलीवुड जैसे बड़ी मूवी का टक्कर ले सकती है। इस मूवी के DIRECTOR है nag ashwin. अगर इनको एक बड़ी मूवी दिया जाए, एक बड़े ग्रैंड लेवल की मूवी दिया जाए और इनसे 400, 500 या फिर हज़ार साल पुरानी या 5000 साल पुरानी मूवी बनाने को कहा जाए दोस्तों, तो उस मूवी पर ये चार चांद लगा सकते हैं, क्योंकि इनका विज़न अगर आप सभी लोगों ने अगर कल्कि मूवी का टीज़र देखा होगा तो आप सभी को ये एहसास हो गया होगा कि इनका विज़न काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और स्ट्रॉन्ग है। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे DIRECTOR के बारे में। ये है Ayan mukherjee. अगर आप लोग सोच रहे हो कि मैंने कहा था कि पांच ऐसे movie director के बारे में बात करूंगा, तो Ayan mukherjee को मैंने छः नंबर पे क्यों रखा है। दोस्तों बात यह है कि अगर आप nag ashwin और Ayan mukherjee के बारे में बात करें तो ये दो यंग DIRECTOR है और इनका विजन दोनों का बहुत ही शानदार है। तो आप nag ashwin और Ayan mukherjee को पाँचवें नंबर पर रख सकते हैं। और दोस्तों Ayan mukherjee ने अभी तक जितनी भी मूवी बनाई है को, कोई भी मूवी फ्लॉप नहीं गई है। उसमें से दोस्तों ब्रह्मास्त्र जो कि बहुत ही शानदार वी एफ एक्स, बहुत सारे लोग ऐसा मान सकते हैं कि इस मूवी का कलेक्शन बहुत ज़्यादा नहीं था क्योंकि इस मूवी का बजट भी बहुत ज़्यादा था, उसके हिसाब से बहुत कलेक्शन नहीं था। लेकिन दोस्तों ये वो वक्त था जब बॉलीवुड मूवी को बाइकआउट किया जा रहा था। लेकिन दोस्तों अगर बात करें सिनेमेटोग्राफी की, इनके ग्रांड विजन की और वीएफएक्स की, दोस्तों तो बहुत ही ज़्यादा शानदार मूवी था ये और इनका भाई साहब विजन बहुत ही शानदार था। और Ayan mukherjee की दूसरी मूवी भी आने वाली है ब्रह्मास्त्र पार्ट टू, जो कि सभी लोग जानते हैं। उनकी कई सारी मूवी आने वाली है जैसे वार टू मूवी खुद Ayan mukherjee ही डायरेक्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों ये तो था Ayan mukherjee के बारे में। अगर आप सभी लोगों ने अगर आप सभी लोगों ने ब्रह्मास्त्र मूवी देखा होगा तो आप सभी को एहसास हो गया होगा कि इनके ग्रांड विजन का क्या कहना है। और दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आपने प्रशांत नील या फिर पठान मूवी के DIRECTOR का नाम क्यों नहीं लिया। दोस्तों वो DIRECTOR हैं एक्शन मूवी के DIRECTOR। मैं यहाँ पे इस वीडियो में बात कर, कर रहा था कि ऐसे DIRECTOR जो किसी भी हिस्टोरिकल मूवी को एक बड़े पर्दे पे शानदार तरीके से निभा सकते हैं या फिर उस चीज़ को दिखा सकते हैं। इस वीडियो में मैंने सिर्फ हिस्टोरिकल मूवी के बारे में बात किया, जैसे कि रामायण, महाभारत या फिर राजा महाराजा काल का कोई मूवी को एक बड़े पर्दे पे दिखाना। दोस्तों अगर आपको लगता है कोई और भी DIRECTOR हैं जो इस काम को बड़े स्तर पर कर सकते हैं तो बेशक आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम भी उसके बारे में एक शानदार वीडियो जरूर बनाएंगे। अगली वीडियो होगी बेस्ट कॉमेडी मूवी के बारे में। तो दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।